नमस्ते दोस्तों आपका फिर से स्वारेते अपने वीटूब चानल में पिछली वीडियो में हमने जाना कि हार्मोनल असंतुलन क्या होता है और महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन के कारण क्या होते ही उसके साथ साथ उसके लक्षन और उसके प्रेकार के बारे में हमने जाना अब हम इस वीडियो में महिलाओं में हर्मोनल असंतुलन के अयुवेदिक उपचार के बारे में जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं हर्मोन असंतुलन की समस्या होने पर पूरे शरीर पर इनका प्रभाव पड़ता है हर्मोन को बैलंस होने के समय लगता है इसलिए गरेलू विलाज हर्मोन असंतुलन के लिए बेस्ट रूपचार माना जाता है नियमीद अहार में बर्पूर मात्रा में पोशक तत्वों को शामिल करके और जीवन शेली को सुधार कर हर्मोन असंतुलन की समस्या ठीक किया जा सकता है तो चले जानते हैं कुछ गरेलू विलाज ओमेगा 3 फैटी एसिड महिलाओं में हर्मोन असंतुलन का उपचार कारण सिर्फ सूधन को नहीं दूर करता बल्की चिंता और तनाव को भी कम करता है महिलाओं में हर्मोन असंतुलन के इप्चार के लिए क्टूफिप्टी से 500 मिलिग्रैम ओमेगा 3 फिप्टी एसिड सब्लिमेंट्स का सेवन रोजाना दिन में एक बार करना चाहिए प्राकृतिक रूप से हर्मनल असंतुलन ठीक करने के दही खाए महिला हर्मन बढ़ाने के उपाय के रूप में दही का सेवन करना सबसे फाइदेमंद माना जाता है दही प्राबायोटिक का सम्भुधध श्ट्रोथ है जो अन्तकी परत को रिप्यर करता है और महिलाओ में हर्मनल असंतुलन की समस्या को ठीक करता है प्राबायोटिक हिल्दी बैक्टेरिया होते हैं जो जो शेरीर को सही तरीके से कारियर करने के लिए आवशक होते हैं प्रोबायोटिक बैक्टेरिया की कमी के कारण वाचन संबंदी समस्याओं के साथ शेरीर में सूजन हो जाती है जिस खे कारण हार्मन असंतुलन की समस्या हो जाती है महिलाओ में हार्मोनल असंतुलन को प्राक्तितिक रूप से ठीक करने के लिए रोजाना दिन में दो बार एक को दोरी दही खाना चाहिए इसका नियमित सेवन करने से हार्मोन की गड़वदी ठीक हो जाती है महिलाव में हार्मनल असंतुलन का गरेलू इलाज अश्वगंदा अश्वगंदा में कई अवशदिया गुन होते हैं जिसे हार्मन को बैलेंस रखने में मदद करते हैं महिलाव में हार्मनल असंतुलन के इलाज के लिए अश्वगंदा का इस्तमाल प्राचीन काल से किया जाता आ रहा है जिए अश्वगंदा अवशिदी ये चड़ी पूटी है जो हर्मोनल असंतुलन के मुख्य कारणों जैसी तनाओं और चिंता को कम करने के लिए और उसी के साथ साथ हर्मोन को बैलेंस करने के लिए मदद करत है इसके अलावा अश्वगंदा थाइराइड हार्मोनल असंतुलन को ठीक इसकर थायराइड हर्मोन एक्टिविटी को बड़ाता है हर्मोन को बैलेंस करने के लिए महिलाओ को नेमी 300 से 500 मिलिग्राम अश्वगंदा सपलीमेंट का सेवन करना चाहिए महिलाओं में हर्मोनल असंतुलंग के उप्चार के लिए सौफ का तेल महिलाओं में हर्मोनल असंतुलंग ठीक करने के लिए सौफ का तेल गरेलू उपाय के रूप में इस्तमाल किया जाता आ रहा है तो शरीर में हर्मोन को बैलन्स रखने में मदद करता है हर्मनल ग्लैंड को बहतर तरिके से काम करने के लिए अंतों का स्वस्थ होना ज़रूरी है नियमित रुप्ते सोफ का तेल का सेवन करने से ना सिर्फ अंत मजबूत बनते हैं बलकि पेट का सूजन दूर हो जाता है और पाचन बहतर होता है जिससे हर्मनल असंतुलन की समस्याद ठीक होने में मदद होती है एक ग्लास पानी में दो बुन सोफ का तेल मिलाकर रोजाना सेवन करें इसके साथ ही पेट और पेर के तल्वे को सोफ का तेल से मशाद करने से भी महिलाओं में हर्मनल असंतुलन ठीक हो जाता है विटेमिन डी महिलाओं में हर्मनल असंतुलन का इलाज महिलाओं में हर्मन को बैलेंस करने और हर्मनल असंतुलन को ठीक करने के लिए विटेमिन डी बहत जबूरी है विटेमिन D सूजन को कम करके इम्मुनिटी बढ़ाता है और हर्मोन को बैलन्स करने में मदद करता है आदे गंदे तर दूप में बैठने से पर्यापत मातरा में शेरिव को विटेमिन D प्राप्त होता है इसी के साथ विटेमिन D के सप्लिमेंट, कॉड लिवर ओईल, अंडे, मचली और मश्रूम का सेवन करने से भी महिलाओ में हर्मोनल असंतुलन प्राकूतिक रूप से ठीक होता है हर्मोनल असंतुलन के लिए योग और एक्सरसाइज महिलाओं में हार्मनल असंतुलन को प्राकूतिक रूप से ठीक करने के लिए योग और एक्सरसाइट बहुत ही फायदेमंद है ऐसे कई व्यायाम है जिने नियमित रूप से करने से हार्मन बैलन्स रहता है और महिलाओं को हार्मनल असंतुलन की समस्या से छुटकारा पाने में मदद मिलती है जैसे कि व्योजाना तेजी से तहलने से हार्मन का स्थर कंट्रोल रहता है इसके साथ ही बुजंगासन, उष्टरासन और शशकासन करने से हार्मन बैलन्स रहता है एक्सरसाइज के साथ ही रोजाना 15 मिनिट तक शान्त वातावरन में बैत कर मेडिटेशन करने से महिलाओं में हार्मनल असंतुलन ठीक हो जाता है तो यह रहे कुछ गहरेल उपाएं जिसे हार्मनल असंतुलन से महिलाएं चुटकारा पा सकते तो चलो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खैल अरके और याद अरके आयुवेट ही जीवन है जीवन ही आयुवेट है जन्यवाद